programming सीखने के लिए हमारे चैनल learn coding को सब्सक्राइब करें। आज के इस वीडियो में हम आपको ऑपरेटर के बारे में बताएंगे। तो हम किस ऑपरेटर की बात कर रहे हैं यहाँ पे, what is ternary operator with example. Ternary operator क्या होता है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये होता क्या है, इसका मतलब क्या है, क्यों इसका नाम टर्नरी रखा गया है। Conditional operator is a ternary operator. सबसे पहली बात, conditional operator ही ternary Operator होता है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। किसी भी नेम से एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है ternary Operator या फिर conditional operator. क्यों इसको हम ternary Operator बोलते हैं conditional operator को? Because it works on three operands, क्योंकि ये तीन ऑपरेंड्स पे काम करता है। सिंटैक्स में मैं आपको दिखाऊंगा वो तीन ऑपरेंड्स कौन-कौन से होंगे। The conditional operator behaves like an if else statement. Conditional operator यानी जो ternary Operator होता है वो बिल्कुल if else statement के जैसा काम करता है। अगर आपको कोई कंडीशनल प्रोग्राम बनाने के लिए दे लेकिन बोले कि if else use मत करो, तब आप ternary Operator यूज़ करिएगा, आपका काम हो जाएगा, क्योंकि ये भी क्या करता है, if else के जैसा ही काम करता है। सिंटैक्स देखो यहाँ पे हमारा होगा कंडीशन, अगर ये कंडीशन हमारा ट्रू होता है फिर क्या होगा, ये वाला वैल्यू प्रिंट होगा, ठीक है, वैल्यू if true. अगर मान लो कंडीशन ट्रू होता है तो ये वैल्यू प्रिंट होगा। मान लो ये कंडीशन फॉल्स हो जाता है तब क्या होगा, तब ये वाला वैल्यू प्रिंट होगा, वैल्यू if condition false, ठीक है। तो ये सिंपल सा सिंटैक्स है। तो यहाँ पे आप इसको एक्सप्रेशन वन बोल सकते हैं, एक्सप्रेशन टू, एक्सप्रेशन थ्री, तीन एक्सप्रेशन होते हैं इसमें, इसीलिए ये हो गया ternary Operator. तो ये वाला सिंपल सा प्रोग्राम हम बनाने वाले हैं, find maximum number among three numbers का। तो चलिए सिंपल सा प्रोग्राम कैसे बनेगा ternary Operator से बनाते हैं। कोड लिखने से पहले मैं आपको ये बता दूं कि हमारे पास कितना नंबर होना चाहिए, तीन नंबर होना चाहिए, और इन तीनों नंबर में सबसे बड़ा नंबर जो होगा हमें वही फाइंड करना है। तो तीन नंबर के लिए हम क्या करते हैं, तीन वेरिएबल बनाते हैं ए बी सी, ठीक है। तीन वेरिएबल बन गए तीन नंबर के लिए। सबसे पहले फटाफट इनमें नंबर इनपुट ले लेते हैं। तो यहाँ पे मैसेज पास कर दे रहे एंटर थ्री नंबर्स, ठीक है, तीन नंबर इनपुट करना होगा हमें। तो स्कैनएफ फंक्शन की मदद से एक बार में ही हम तीनों वेरिएबल में नंबर इनपुट कर देते हैं। तीन variable, three times percent D format string. उसके बाद अभी सबसे पहला नंबर ए वाले वेरिएबल में, सेकंड वाला नंबर वेरिएबल बी में इनपुट होगा और वेरिएबल सी में। तीन नंबर इनपुट हो चुका है। अब यहाँ पे अगर हम if else use करेंगे तो हमें कम से कम छः सात लाइन का कोड एक्स्ट्रा लिखना पड़ेगा, लेकिन वही काम अगर हम ternary Operator से कर दें तो एक लाइन में हमारा काम हो जाएगा। वो कैसे होगा मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहला कंडीशन होगा हमारा ए ग्रेटर बी।
अगर ये कंडीशन ट्रू होता है तो यहाँ पे क्वेश्चन मार्क होगा जो कि ternary Operator का सिंबल होता है। फिर यहाँ पे एक और कंडीशन हम लगाएंगे, वही ए अगर सी से भी बड़ा होता है तो क्वेश्चन मार्क ए प्रिंट होना चाहिए, नहीं तो क्या प्रिंट होगा, सी प्रिंट होना चाहिए। अब मान लो ये ए ग्रेटर बी का जो स्टार्टिंग में ये वाला कंडीशन हमने दिया है, ये कंडीशन फॉल्स हो जाता है, तब क्या होगा, तब उसके लिए यहाँ पे कॉलोन देंगे। कॉलोन क्या करता है, स्टेटमेंट को सेपरेट करता है। और यहाँ पे अपना सेकंड कंडीशन होगा, अगर बी ग्रेटर सी होता है फिर क्या क्वेश्चन मार्क बी का वैल्यू प्रिंट होना चाहिए, नहीं तो कॉलोन सी का वैल्यू प्रिंट होना चाहिए। तो ये हमारा लॉजिक हो चुका है, हमने लिख दिया है। इसको थोड़ा सा स्पेस में लिखते हैं ताकि लगे कि सेपरेट स्टेटमेंट है, ठीक है। हमने काम कर दिया अपना। अब इस रिजल्ट को हम स्टोर करा देते हैं एक वेरिएबल में, उसका नाम क्या रख देते हैं, मैक्स। इसको अभी फ़िलहाल हमने डिक्लेयर नहीं किया है, तो यहाँ पे क्या करते हैं, डिक्लेयर कर लेते हैं। अभी अगर हम मैक्स वेरिएबल को प्रिंट कर देंगे तो हमारा रिजल्ट आ जाएगा, जो भी maximumnumber होगा वही प्रिंट होगा। तो परसेंट डी वैल्यू प्रिंट करने के टाइम में भी और मैक्स। प्रोग्राम हमारा रेडी है। अगर इसको हम कर दे रन तो ये सक्सेसफुली हो जाएगा रन। Ternary Operator का एडवांटेज, एक लाइन में हमने कोड लिख डाला। कोड को छोटा करते हैं, ठीक है। एंटर थ्री नंबर्स, सबसे पहला नंबर 23, सेकंड 78 और थर्ड वाला 45। तो रिजल्ट क्या आया है, 78। इसका मतलब maximumnumber ही प्रिंट हुआ है। तो ये क्यों आया है मैं आपको ड्राई रन करके समझा देता हूँ। देखो, सबसे पहले वेरिएबल में हमने ए का वैल्यू इनपुट किया 23, बी का वैल्यू हमने 78 इनपुट किया और सी का वैल्यू हमने क्या इनपुट किया था, 45। तो यहाँ पे 45। अभी कंडीशन यहाँ पे हम टेस्ट करेंगे। सबसे पहला कंडीशन यहाँ पे है, ठीक है, ए ग्रेटर बी है, ए का वैल्यू है 23, ग्रेटर बी का वैल्यू क्या है 78। क्या ये वाला कंडीशन ट्रू है? ये वाला कंडीशन तो फॉल्स हो गया। जैसे ही ये वाला कंडीशन फॉल्स हुआ, अभी हम यहाँ पे आएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आएंगे तो क्या होगा, बी ग्रेटर सी है, बी का वैल्यू क्या है 78, ग्रेटर सी का वैल्यू क्या है 45। क्या ये वाला कंडीशन ट्रू है? ये वाला कंडीशन ट्रू है। जब ये वाला कंडीशन ट्रू है तो यहाँ पे बी का वैल्यू पहले प्रिंट हुआ है, ठीक है, बी का वैल्यू पहले है तो यहाँ पे बी का वैल्यू क्या है 78। इसका मतलब 78 जाके इस मैक्स वेरिएबल में स्टोर हो गया और मैक्स को हमने प्रिंट किया, 78 प्रिंट हो गया। फिर से करते हैं रन, एक और नंबर इनपुट कर देते हैं। कुछ भी नंबर इनपुट करेंगे, जो सबसे बड़ा होगा वही नंबर यहाँ पे क्या होगा, डिस्प्ले होगा। तो अभी देखो 100 प्रिंट हुआ है। इसको भी आप उसी तरीके से ड्राई रन करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा।
इस प्रोग्राम में हमने क्या किया है, मेन फंक्शन का रिटर्न टाइप नहीं दिया है, रिटर्न जीरो नहीं लिखा है, फिर भी प्रोग्राम रन कर रहा। देव सी प्लस प्लस का यही एडवांटेज होता है, ठीक है। अगर आपको कंप्लीट c programming सीखनी है तो इस वीडियो को क्लिक कर दीजिए जो आपके स्क्रीन पे आपको दिख रहा है।